आज के यूमे आजादी के मौके पे एक तो मौका बहुत मुबार्च और दूसरा ये जो जहां मनाय जा रहा है उटावण में जादा बाहर चौक पे मनाय जा रहा है ये भी उतने तवारीखी और अपनी जिगे एक बहुत बड़ा अपना मुकाम रखता है उसमें मैं सबसे पहले आपको यूमे आजादी की दोनों बातों को बड़े नदर रखते हुए आपको बहुत बहुत मुबारट बात देता हूं कि आप सब लोग इतने भारी उसमें तदात में तो हैं लेकिन जिनोंने हमेशा बहुत लंबे समय से हजारों साल से जिनोंने नमाज को जिनोंने अपने इलाके को जिन्होंने हमिशा जर्नुमाई दी है इसमें उल्माई दीन से मेरा मुखातिप है कि उनकी शिर्कत उनकी जो यहाँ चाहे वो स्टेज पे बैखे हो चाहे नीचे बैखे हो अपने आपने एक सवारी की बात है और इस पीज के लिए मैं आप सब को बहुत-बहुत मुबारक ब दिन मना रहे हैं और स्टेज पे हमारे साथ मौलाना मदमी के बहुत ही मौलाना मदमी के बहुत ही नजदीक उनका साथ हमेशा मेवाद में भी और देश में भी दुनिया में भी मेरे हमारे कारीर रमदान साहा मालब से क्योंकि मेरे वालिस साथ के भी बहुत बड़े नंबे अर्थों से कह सकता हूं पचास साथ से भी उपर से उनकी आपसी जो दोस्ती के हैं आपसी जो लगाव के हैं वो अपने आपने सवारीक है हमारे यहां मौलाना हश्रफ अली जहां यह उतावर से जिनका इमाम साहब भी हैं और यहां जनरल सेक्ट्री भी हैं जमेतु उलमा हिन्द हमारे फरिदाबाद से और मैं कहूंगा फरिदाबाद में हरियाना में अपनी जुझारूपन और अपने हमेशा लगन और कौम और मिल्लत का दज्बा जिन में कूट-कूट के भरा है और बड़ी छोटी उमर से ही उनमें हिद्मत का मादा है मेरी मुराद है मेरे बड़े भाई और हरियाना भूमी विकास के पूर्फ चेर्मेन और अब हमारे हरियाना कांग्रेस के माइनोर्टी विभाग के हमारे सम्मानित चेर्मेन और जमेतु पुरेशी हरियाना के भी अज्यक्ष है वो हमारे बीच मे हादी अब्दुलकफार कुरेशी साथ हमारे छोटे भाई और आपके यहां से रहनुमाई और जिन्हों ने इलाके में पहली बार विधाय को बनके इलाके में यह दिखाया कि इलाके में मेवाद के इलाके में हतीन के इलाके में अगर कोई विकास अगर कोई जो आप लोगों की उमीद और जो उमंग पूरी कर सकता बाबा जलेथ खांके हमारे जाथी भाई इसराई खांग जो मेंबर परदेश कॉंग्रिस कमेटी हैं वो हमारे बीच में हम उनका द्रागत भी करतें क्योंकि इनका पहले इनोंने मादरत ले ली थी कि बादशापुर से ये भागे भागे हैं हमारे बीच में मौलाना जुमा साथ, मौलाना शम्शुदीन साथ, मौलाना इब्राहिम उटावर्ड, हमारे बड़े गाउं उटावर्ड के सर्पंठ हाजी उन्नु साथ, हमारे पूर सर्पंठ भाई मक्सूद, हाजी अक्तर उतैंता पूर्ष, सर्पंठ, हमारे भाई अधीम जो युवा हैं जिला पार्शद आपके, भाई इसलाम कुरेशी जो पड़ोक जिला पलवल से, अलसंक्यक वेभाग के अत्यक्ष हैं, हाजी यूसुफ कॉडिनेटर गुडगावा पूरेशी जनका आपने सुना, भाशन भी सुना, हमारे इम्रान पुरेशी फरिदाबाद से वकील हैं, डेकली गाउं से, हाजी गुलदीन पुरेशी पिनंगवा से, हमारे इर्शाद पुरेशी जल्लाबाद से जो पुनाना नगरपालिका के, हमारे नगर पार्शद हैं, हमारे भाई कयूम पुरेशी घासेडा गाउं से, भाई इकलाथ घासेडा गाउं से, हमीब पुरेशी साथ पुनाना से, भाई नुरुतीन हसीन से, मौलाना यूसुफ साथ उटावर, मेरे बहुती अजीज, और भाई शाद पुरेशी फरिदा स्वाफिस बॉहम्हद असद इमाम जाम्शिद उतावड़ शाहिदान मेवाथ आपनी हुं समाज के लिए ऐ soutill did आप में सब्सक्रा गाउर को आप नीन्य जा सकती हमारे उसमानित नेक काम से अजारों लोगों को हज का और चन्दिगर में अपनी खिद्मत का जो मौका इंको मिला वो करते रहे हमारे और सभी साथी आजी अब्दुल अजीज देहलवी और सभी साथी जो यहां है आप सब साथी है आपका सबका मैं शुक्रियादा भी करता हूँ और मैं मुबारक बाद देना चाहता हूँ मौलाना हकीम उद्दिन साथ ताथी हैं इसमें कोई दोरा है नहीं जब हम तवारिक को देखते हैं जो तरजी या तवारिक में जो हमारे उल्माय के हमारे दीनी रहनुमाओं की जो उनका चाहे मुबलों के खिलाफ चाहे अंग्रेजों के खिलाफ कोई भी उसमें जब वतन परस्ते की बात आई जब अपने देश के लिए और अपने हकूप के लिए और जब भी उन्होंने महसूस किया कि हालात मुनासिब नहीं है तो उन्होंने हमेशा खयादत करी और उनका तवारिक में जो स्थान होना चाहिए था मैं इसे दावेक साथ कह सकता हूँ अगर हिंदुस्तान की यौम आजादी में सबसे बड़ा किसी का किरदार और सबसे बड़ा किसी की भागेदारी रही है वो हमारे दीने उल्माओं और हमारे दीनी रहनुमाओं की रही है जो की जिसके उपर हमें फकर भी है और हम इस बात को और फकर के इसलिए कहते हैं मुझे आज भी याद है तन 2006 की बात है कारी रंदान साथ मालम में अपने मजर्षे पर सबसे पहले मजर्षे का दावत 15 अगस का इनकी तरफ से आया था और मैं इनको मुबारक बात देता हूँ कि आप तो सरकारे कह रही हैं आज वक्त का तकादा है आज हम भी महसूस कर रहे हैं कि हमें घुमनामी में रहने के बजाए अपनी नुमाया करनी चाहिए अपनी कुर्बानी अपनी जो हमारी तवारीक में हमें जिगे नहीं मिलिया ह उसे हमें अपने आने वाली में लोगों बताना चाहिए उसके लिए मैं मौलाना हक्मती साथ को क्योंकि चाहें वो खरकड़ी में 15 अगस हो चाहें 26 जन्वरी हो चाहें कोई मोका हो कौन के लिए उसमें हमेशा रहनुमाई करते हैं और मैं इनको खास तौर पर इस बात की मुबारक बात देता हूं कि इनोंने उटावर जैसा इतिहासिक गाउं जिसमें 56 लोगों के एक ही कबर में हमारे 1857 के शहीदों को एक ही समय में उनको दफन किया होते से पता लगता है कि इस मिट्टी में कितना इंकलाब है इस मिट्टी में कितना आप रोगों में कुर्वाने देने कमाता है और किस तरीके से आप चाहे निजाम हो अंग्रेजों का चाहे निजाम हो आज के आजाद हिंदुस्तान का दातियों बहुत कम मौके मिले हमें भाई इस्राइल ने हम में रूपड़ा के में एक बार दावत दी थी मौका था शहिदा ने हमारे बाई सर्फुद्दीन वग्यारा ने साथियों ने सभी साथियों ने और हम जब आये थे हम यह फकर होता है और हम और बाई चौधरी जले खांथा आपने क्यों हमसे हो सका शहिदों की याद में रूपड़ा के मैं तो किया ही किया लेकिन आप देख सकते हो पूरे मेवाद जिले में पूरे पल्वल जिले में चाहे दोवा से लेके तावडु तक की बात हो चाहे उटावड से लेके हमारे सून कर्मानियां होई थी हमने कॉंग्रेस के राज में अपनी कुर्बानियों को लोगों के सामने नुमाय करने के लिए शहीदी मिनार इसलिए मनाई थी कि जो लोग हम पे वतनप्रस्थिका या कोई हम पे सवार उठाते हैं या उनकी उनकी हिम्मत ना हो ये वीर भूमी जो है ये शहिदों की भरती है, इसने पुर्बानी का माता है, और हमने वक्त वक्त पे हमेशा पुर्बानी दी है, और आज इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, मौलाना हक्मित जुन साफ, आज उटावरण में इस बात को कर रहे हैं, मुझे खूशी होती है उटावरण में आने पे, क क्योंकि चौद्री खुर्शीद साथ का जब जब भी इस फुटावण गाओं पे अगर उसकी अंग्रेज की तरह निगा हुई है चौद्री खुर्शीद और मैं हमेशा आपके गाओं के आनवान चान के लिए हमेशा अपनी चाती अडाके चाहे इमन जन्सी की बात हो चाहे कोई ज्यात्ती की बात हो हमेशा आँ उसके लिए आपके बीच में खादिर रहे हैं और आप लोगों ने भी उसका बदल क्योंकि बदल नहीं होता मैं एक बात कह सकता हूं पार्लेमेंट की सीट अलग हो गया लेकिन हमारे ना तो दवात अलग होई है ना हमारा प्यार अलग हुआ है ना आपकी कुर्बानी अलग हो सकती है ना हमारी आपके पर्ती खिद्वत करने की जो है उसमें कहीं कसरा सकते हैं इस बात को मैं आपको यकीन दिलाने के लिए आज खड़ा हूँ मौलाना हक्मतीन साब का हुकम हुआ कि आपको उटावड आना है मैंने का मौलताब आप खरखड़ी में जब कौम को जगाने के लिए और उस गुम्नामी जो कुर्बानिया हुई है उनको याद करने के लिए आज तो शाम्याने के तहते हैं वहां खुले में करते हैं और हजार करते हैं एक बात को कर सकते हैं कि जो आज की चुनोती है जाए सरकार मरकद में किसी की हो थूबे में किसी की हो कोई ज्याती करने का या कोई रादा रखती हो लेकिन जब हम और आप और जब हमारे उल्माएं दीन रहबर जो हमारे रहनुमर करते हैं हमें इन्शाल्ला इन से और यहां हैं बहुत मौखिक खराब करने के भाइचारे के खराब करने के आप सी अमारा जो समाध है उसको बाटने के लिए राज़री तिक करी इसे विछ लेगे चार घंटे से प्रोग्राम चल रहा है और हजारों की संच्छा में आए हैं और योमे अजादी का जशन मनाने के लिए जाए परदार तरलोचन सिंह ने कहा दूप में भी कर्मी में भी आप यहां इखटे होएं मैं तो यही कहूंगा हमें अपने बत्यों की परमान देने की दरूब नहीं है लेकिन अगले आने वाली नसल को अपनी कुर्मानियों का और क्या माधी में रहे हैं और आगे चलके हमारे सामने जो चुनौतियां हैं जो दुश्वारियां हैं उसे लड़ने के लिए अपनी उनको बच्चों को तयार करना चाहिए इनको तालीम जरूर देनी चाहिए चाहे मदर्से में दो चाहे स्कूल में दो जिससे आगे आने वाला समय जो है वो अगर उसमें लड़ाई किसी चीशी होगी वो जहनी तोर पे लड़ाई होगी किसी हथ्यार से लड़ाई नहीं होगी और जहन जबी आपका उभर के आएगा जब आप उसकी जो है तामीर करोगे चाहे स्कूल में करो चाहे मदर्सों में करो और मुझे इस बास के लिए कहते हैं फकर होता है आज मेवाद तब्लीक के नाम से पूरे दुनिया में जाना जब आज मेवाद का मौलाना कोई हिंदुस्तान का कोणा नहीं है जहां वहाँ जाके मस्जिद में अपनी खिर्मत को अंजाम ना दे रहा है अपनी लाइन पे आप लोगों के तीडी दूबे हैं जो आज के शडियन तरकारी जो आज के राजनितिक दलों का एक कारोबार चल रहा है नफरत का उससे लड़ने के लिए हमें जरूत है कि हम अपने माजी को याद रखे हम अपनी जुम्मेदारी को याद रखे और हम एक अपनी तर्वियत और अपनी तामीर आने वाली मसल की उसको थाई तरीके दिखरे मैं आप सब लोग इतनी बहुत देर से करदी में हैं हम भी आपसे यही कहते हैं अल्ला हमें आपको अमन सकूल से रहने के लिए इस देश में हमें अपने देश और अपने परदेश के लिए ऐसे योमे अजादी मनाते होए और सरक्की करने का और उसको आगे बढ़ाने का हमें भी जो आपको भी शर्ट हासिल है उसे और आगे हम बढ़ाएं मैं इसी बात को कहते हुए आप सब लोगों ने आज मुझे बुलाया स्वागत किया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिय और मौली हकमद्दीन साथ को और साथ उनके साथियों को इस बात की मुबारक देते होए कि ऐसे फकर के मौके पे ऐसे योमे अजादी के मौके पे हमें अपनी क्या हम मारी गॉर्बानिया रही किस तरिके से आपने नुमाय करके पीपु सुल्टान साथ के कॉर्बानी को क्योंकि खुर्बानी जब हमारी कम नहीं रही है, हम यहां में आजादी मनाने में भी इसी जए कम नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।